हेलो स्टूडेंट, मैं Uttam dwivedi, आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ते हैं स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। देखिए, स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा पढ़ने से पहले हम लोग यह समझते हैं कि यदि दो आवेश या दो से अधिक आवेश एक दूसरे के पास रखे हों तो वह एक दूसरे पर आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल लगाते हैं, और यदि ये दोनों एक दूसरे पर आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल लगाते हैं तो यदि हम इन आवेशों को एक दूसरे से दूर ले जाएं या एक दूसरे के पास लाएं तो क्या होगा, हमें इनके मध्य जो लगने वाला बल है उसके विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा, और जो कार्य होता है वह इन आवेशों के द्वारा जो बना निकाय है उसमें स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होता है। क्या बताया हमने कि यदि दो या दो से अधिक आवेश ले लें तो इनके मध्य या तो आकर्षण का बल लगेगा यदि पॉजिटिव और निगेटिव है तो, और यदि दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव हैं या निगेटिव निगेटिव हैं तो दोनों पर कैसा बल लगेगा, प्रतिकर्षण का। और प्रतिकर्षण का बल लगेगा या आकर्षण का बल लगेगा तो अगर हम दूर या पास ले जाना चाहते हैं तो हमें कुछ कार्य करना पड़ेगा, और कार्य क्या होता है, इस संपूर्ण निकाय में वैद्युत स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होता है। अब वैद्युत स्थितिज ऊर्जा के रूप में यदि संचित होता है तो इसका मान कितना होता है, हम लोग इसको ज्ञात करते हैं। तो देखिए, मान ज्ञात करने के लिए हम लोग मान लेते हैं कि कोई निकाय ए बी है और निकाय ए बी में ए बिंदु पर कोई आवेश रखा हुआ है प्लस क्यू वन, और यह बिंदु क्या है, ए है। इससे आर दूरी पर कोई दूसरा बिंदु है बी, और यहां पर कोई आवेश रखना है प्लस क्यू टू, और इस जगह पर हमें क्या करना है, ये जो निकाय बना है ए बी, यदि इसके बीच की दूरी आर हो तो इस निकाय के कारण हमको क्या ज्ञात करना है, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, या कहें इस निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा क्या होगी, ये ज्ञात करते हैं। तो देखो, सबसे पहले हम लोग क्या मानते हैं कि जो प्लस क्यू टू है वो बिंदु बी पर ना होकर वह कहाँ है, अनंत पर। और आपको अनंत के बारे में पहले भी बता चुके हैं, अनंत का मतलब होता है प्लस क्यू वन के क्षेत्र से बाहर। तो यदि यह प्लस क्यू टू जो दिया गया है वह अभी अनंत पर है तो प्लस क्यू वन के कारण बिंदु बी पर कुछ ना कुछ वैद्युत विभव होगा, और किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत विभव क्या होता है, one upon four pi epsilon naught Q upon में आर। क्या बताया कि किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत विभव one upon four pi epsilon naught Q upon में आर होता है। अब यह बिंदु आवेश के कारण बिंदु बी पर विभव है, और हम क्या करना चाहते हैं, निकाय बनाना चाहते हैं प्लस क्यू वन और क्यू टू का। तो ये जो अनंत में रखा हुआ है, इस अनंत वाले को हम कहाँ पे लाते हैं, हम लोग इस वाले को, अनंत वाले जो आवेश है इसको हम बिंदु बी पर लाते हैं।
और यदि अनंत वाले आवेश को बिंदु बी पर लाएंगे तो हमको कुछ वर्क करना पड़ेगा। तो यह जो कार्य होगा W, वह बराबर होगा V into Q के, यानी कि विभव गुणे आवेश, और आवेश का मान यहां पर क्या है, Q2 है। अब बात कर रहे हैं, यहां पे हमने लिखा है Q, और जबकि हमारा आवेश कितना था, Q1 था, तो यहां पे हम क्या लिखेंगे, Q1 लिखेंगे। और यहां पे हम लाए कौन सा आवेश है, Q2 बिंदु B पर, तो इस जगह पर हमने क्या लिखा, Q2। अब विभव का जो मान है उसको हम यहां रख देते हैं, तो W बराबर आ जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one upon में R और इंटू में Q2। ठीक है, अब यहां पर अगर हम ध्यान दें तो यह क्या है, किसी ये जो Q1 plus Q1 दिया है और ये प्लस Q2 अब हम कहाँ ले आए, बिंदु B पर, तो प्लस Q1 और Q2 का जो निकाय बना, इस निकाय के लिए हमें जो कार्य करना पड़ा। अब यही कार्य तो स्थितिज ऊर्जा है, तो यह कार्य किस रूप में संचित होगा, स्थितिज ऊर्जा के रूप में, यानी कि W बराबर किसके होगा, U के। तो U का मान कितना आ जाएगा, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon में R। यह किसका सूत्र हो जाएगा, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का, जो किन्हीं दो आवेशों के द्वारा बने निकाय से प्राप्त होती है। अब बात करते हैं यहां पर ऊर्जा का जो मान है, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का मान, इसका किस किन बातों पर निर्भर करता है, या कहा जाए कौन कौन सी चीजों पर निर्भर करता है। तो पहले तो यह एक अदिश राशि है, और यदि अदिश राशि है तो हम आवेशों को चिन्ह सहित लेंगे। आवेश यदि प्लस का है तो प्लस रखेंगे और माइनस का है तो माइनस रखेंगे। अब हमने कहा यदि दोनों आवेश सजातीय हों, दोनों आवेश सजातीय का मतलब या तो दोनों पॉजिटिव हैं या तो दोनों कैसे हैं, निगेटिव हैं, तब इस स्थिति में Q1 one into Q two का मान कैसा होगा, जीरो से अधिक होगा। कहने का मतलब है Q1 का मान यदि प्लस है और Q2 का मान प्लस है तो प्लस प्लस जीरो से बड़ा, माइनस माइनस जीरो से बड़ा, तो सजातीय आवेश के लिए यह मान कैसा होगा, जीरो से बड़ा। तब इस स्थिति में U का मान कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर इनका गुणन कैसा आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। अब यदि हम कहें U के लिए ग्राफ बताइए, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का ग्राफ क्या होगा, तो देखिए ग्राफ के लिए अगर बात करते हैं तो U बराबर अभी हम लोगों ने पढ़ा क्या होता है, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon में R। तो यहां पर यदि हम ग्राफ बनाना चाहते हैं तो ग्राफ क्या बनेगा, U व R के मध्य ग्राफ खींचते हैं, और u का मान कैसा लेना है, पॉजिटिव। यहां पे ध्यान देंगे तो u व्युत्क्रमानुपाती है r के, इसका मतलब है r बढ़ाएंगे तो u का मान क्या होगा, घटेगा। क्या मतलब है, r बढ़ाएंगे तो u का मान घटेगा। कहने का मतलब है जैसे जैसे हम लोग r का मान बढ़ाते जा रहे हैं तो u का मान घटता चला जा रहा है। यह क्या है, u व्युत्क्रमानुपाती है r के।
ठीक है, अब यहां पर बात करते हैं सेकंड कंडीशन की। सेकंड कंडीशन का मतलब यहां पे यह है कि यदि दोनों आवेश कैसे लिए जाएं, विपरीत प्रकृति के, कहने का मतलब विजातीय, तब इस स्थिति पे यदि एक प्लस दूसरा माइनस या ये प्लस और ये वाला माइनस, तो इन दोनों का गुणन हमेशा माइनस, प्लस माइनस का गुणा कैसा आएगा, माइनस। तब इस स्थिति पे क्या कर सकते हैं, Q1 one into Q two का मान जो आएगा वह कैसा होगा, जीरो से छोटा। और जब Q1 one into Q to का मान जीरो से छोटा आएगा तो देखिए U बराबर होता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon में R। तो Q1 one into Q to का मान जब जीरो से छोटा है तो यहां पर U का मान भी क्या होगा, जीरो से छोटा। कहने का मतलब कैसा आएगा, निगेटिव आएगा। अगर u का मान निगेटिव है तो ये जो ग्राफ बना है उसमें तो u positive है, क्योंकि यहां पर क्या है, ये ग्राफ y अक्ष में ऊपर की ओर प्रदर्शित कर रहा है, तो ये वाला ग्राफ तो हमारा सही नहीं होगा। तो ग्राफ क्या बनेगा फिर, ग्राफ बनेगा हमारा यहां पर u हमारा कैसा रहेगा, निगेटिव, यानी कि y अक्ष में कहां रहेगा, नीचे की ओर। तो u का मान कहाँ रहेगा, y अक्ष में नीचे, और r तो हमारी दूरी है, r का मान तो हम बढ़ाते जाएंगे, प्लस में ही लेंगे दूरी का मान। तो अब यहां पर u कैसा है, व्युत्क्रमानुपाती है r के, इसका मतलब r बढ़ेगा तो u का मान परिमाण में, अंक में कैसा होगा, घटेगा। परिमाण में क्यों बोल रहे हैं, यहां पर हम लोगों को ध्यान देना है कि u का मान r बढ़ाने पर घट रहा है, लेकिन वास्तव में माइनस घट रहा है, और माइनस जब कम होता है तो क्या होता है, माइनस का नंबर जब कम होगा तो यहां पर जो u है वो बढ़ेगा वास्तव में। क्यों? क्योंकि हम लोग कहां जा रहे हैं, जीरो की तरफ, माइनस से जीरो की तरफ गए तो u का मान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। लेकिन हम ग्राफ में देखें तो अंक में यानी कि परिमाण में r बढ़ाने पर u क्या हो रहा है, घट रहा है। समझ में आई होगी बात। क्या बताया कि यदि दोनों विपरीत प्रकृति के आवेश हैं, एक प्लस क्यू वन है, दूसरा plus Q two minus Q two है, या ये माइनस ये प्लस है और ये वाला माइनस, तो दोनों का गुणन क्या होगा, जीरो से छोटा होगा। और यदि जीरो से छोटा होगा तो u का मान भी निगेटिव होगा, और u का मान निगेटिव है तब ग्राफ कैसा बनेगा हमारा, u negative से। तब हमारा ग्राफ r बढ़ाने पर u का मान घट रहा है आंकिक में, लेकिन वास्तव में जो मान है वह कैसा हो रहा है, ऊपर की ओर जा रहा है तो बढ़ रहा है। आपसे कोई कह दे कि दो आवेशों की जगह दो से अधिक आवेश दिए गए हैं, तब उनके द्वारा बनने वाले निकाय की स्थितिज ऊर्जा बता दीजिए। कहने का मतलब है अब हम कह दें Q1, Q2, Q3 तीन आवेश हैं और तीनों आवेश एक दूसरे से कुछ दूरी पर हैं। हमने कहा यहां पर Q1 है और इस जगह पर Q2 है और इस जगह पर क्या लिखा हुआ है, Q3 लिखा है, और तीनों अभी हम लोग प्लस ही लेते हैं। अब हमने कहा Q1 और Q2 के बीच की दूरी जो है वह R12 है, Q2 और Q3 के जो बीच की दूरी है वह R23 है, और Q3 और Q1 के बीच की दूरी जो है वह आर थ्री वन है। तब आपसे पूछा जाए बताइए इस निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी, तो यहाँ पे यदि हम लोग ध्यान दें तो दो आवेशों के कारण निकाय के लिए वैद्युत स्थितिज ऊर्जा हमने पढ़ी है। क्या पढ़ा है, one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon में आर। कहने का मतलब दो के लिए हमारे पास हमारे पास ऊर्जा का मान है, और यदि दो से अधिक है तो क्या करें, हम दो दो का निकाय बना लेते हैं। कैसे, Q1 और Q2 का एक निकाय बनाइए, और दूसरा Q2 और Q3 का निकाय बन गया हमारा, और तीसरा किसके किसके मध्य बन गया, Q3 और Q1 के मध्य बना। तो हमारे पास टोटल कितने निकाय हैं, एक दो तीन। दो दो आवेशों के द्वारा बनने वाले कितने निकाय हैं, तीन निकाय हैं। तो तीनों निकायों के कारण अलग अलग स्थितिज ऊर्जा निकालेंगे, क्योंकि अदिश राशि है तो कुल स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी, U1 plus U2 और प्लस में U3। अब यदि हम लोग कहें U1 का मान कितना होगा, तो यदि हम Q1 और Q2 के मध्य U1 मान रहे हैं तो यहां पर मान कितना आएगा, U बराबर one upon four pi epsilon naught. U1 का मान क्या होगा, Q1 into Q two और अपॉन में R, और R की जगह क्या दिया गया है, R one two plus में। अब अगर हम कहें U2 का मान क्या होगा, और अगर हम इसको U2 मान रहे हैं तो Q2 into Q three और अपॉन में R का मान क्या दिया गया है, आर टू थ्री प्लस, और यदि हम कह दें कि Q3 और Q1 के मध्य कितना होगा, तो यहां पर Q3 Q1 और बटे में R three one, one upon four pi epsilon naught सभी में आएगा, इसलिए हमने क्या कर लिया, कॉमन कर लिया। तो यह क्या आएगी, किसी भी दो की जगह तीन आवेशों के द्वारा बनने वाले निकाय की स्थितिज ऊर्जा। अब यदि इसी में कह दिया जाए कि कोई एक आवेश कैसा है, ऋणावेशित है, कोई भी एक आवेश हम लोग ऋणावेशित ले लेते हैं, तब आप बताइए स्थितिज ऊर्जा का मान क्या होगा। तो देखिए यदि एक आवेश ऋणावेशित है तो हम लोगों ने अभी पढ़ा ही है कि स्थितिज ऊर्जा का मान चिन्ह सहित लेते हैं, आवेश पॉजिटिव तो पॉजिटिव और यदि आवेश निगेटिव है तो निगेटिव। तब इस स्थिति में यू का मान क्या होगा, one upon four pi epsilon naught, और देखिए Q1 plus का Q2 plus का, तो प्लस प्लस का गुणा प्लस ही आया, तो यहां पे हो गया Q1 Q2 upon में R12, Q2 plus का Q3 minus का प्लस माइनस का गुणा माइनस आया, इसलिए यहां क्या आएगा माइनस Q2 Q3 और अपॉन में R23। और यहां पे ध्यान देंगे तो Q3 minus का Q1 plus का तो प्लस माइनस का गुणा फिर से माइनस आया, तो क्या आ गया Q3 Q1 और अपॉन में R31।
तो यहाँ पर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का मान क्या आएगा, पहला पॉजिटिव, दूसरा निगेटिव और तीसरा निगेटिव होगा। तो यहाँ पर यदि आपसे कहा जाए पॉजिटिव है तो आप प्लस लीजिए और अगर निगेटिव है तो आप माइनस लीजिए। ऐसे ही अन्य में भी आप कर सकते हो कि ये निगेटिव दिया गया, ये निगेटिव दिया है, तब भी हमारा स्थितिज ऊर्जा का मान क्या होता जाएगा, चेंज होता जाएगा। ठीक है, तो स्थितिज ऊर्जा के बारे में आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग आते हैं अगली हेडिंग पर। अब देखिए हम लोग समझते हैं समविभव पृष्ठ क्या होता है। देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है कि समविभव पृष्ठ का मतलब ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव समान हो। तो यदि हम लोग कहें कि यह समविभव पृष्ठ की परिभाषा क्या दें, तो आप बोल सकते हो कि वैद्युत क्षेत्र में कोई भी वैद्युत क्षेत्र है उसमें खींचा गया वह पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव कैसा हो, समान हो। कहने का मतलब यदि इस बिंदु पर विभव भी है तो इस बिंदु पर भी विभव भी होगा, इस बिंदु पर भी विभव भी होगा और इस बिंदु पर भी विभव भी होगा। तो वह पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव समान होता है क्या कहलाता है, समविभव पृष्ठ कहलाता है। अब समविभव पृष्ठ के बारे में कुछ चीजें आ जाते हैं, समझ लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। अगर आपसे कहा जाए समविभव पृष्ठ की विशेषताएं क्या होती हैं, तो पहली विशेषता तो उसकी परिभाषा ही है क्या, कि उसके पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर विभव कैसा होता है, समान होता है। दूसरी विशेषता क्या है कि यदि हम कह दें दोनों बिंदुओं के मध्य विभवांतर बता दीजिए, विभवांतर का मतलब है पहले बिंदु और दूसरे बिंदु में विभव में अंतर क्या होगा, तो आप बोलोगे किन्हीं दो बिंदुओं के बीच जो विभव में अंतर है वह कितना होगा, जीरो, क्योंकि यहां पे भी v है और यहां पर भी v है, तो v में से v cancel out हुआ, क्या आ गया, जीरो आ गया। अब तीसरी विशेषता इंपॉर्टेंट विशेषता होती है क्या कि जो वैद्युत बल रेखाएं हैं वो पृष्ठ पर सदैव 90 अंश का कोण बनाती हैं। क्या बताया कि जो वैद्युत बल रेखाएं हैं वो पृष्ठ पर कितने अंश का कोण बनाती हैं, 90 अंश का। 90 अंश का क्यों कोण बनाती हैं, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा है V बराबर होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R, या फिर हम कह सकते हैं यहां पर कि जो E होता है वह क्या होता है, V upon D के बराबर होता है। कहने का मतलब है कि जो V का मान है प्रत्येक बिंदु पर वह R पर निर्भर कर रहा है, और यदि R का मान बदलेगा तो उस स्थिति पर क्या होगा, विभव का मान भी चेंज होगा। अब हमने कहा कोई पृष्ठ है, मान लीजिए हम लोग पृष्ठ बनाते हैं कोई इस तरीके से कि इस प्रकार का पृष्ठ है और इस पर वैद्युत बल रेखाएं लंबवत ना गिरकर किसी कोण पर गिर रही हैं, तो इस, इस वाले जो वैद्युत बल रेखा है इसको कम दूरी तय करनी पड़ेगी और इस वाले को ज्यादा दूरी तय करनी पड़ेगी और इस वाले को और ज्यादा दूरी तय करनी पड़ेगी। इस कारण से क्या होगा, आर का मान यहाँ कम होगा, यहाँ ज्यादा होगा और यहाँ और ज्यादा हो जाएगा। जब आर बदलेगा तो विभव भी बदल जाएगा और हमारा तो यह क्या है, समविभव पृष्ठ है। इसका मतलब समविभव पृष्ठ क्या होगा, ऐसा पृष्ठ होगा जिस पर वैद्युत बल रेखाएं कैसी गिरेंगी, 90 अंश के कोण पर, या कहा जाए आपतित कैसी होंगी, 90 अंश के कोण पर। नंबर तीसरी विशेषता क्या है, देखिए तीसरी विशेषता यह है कि यदि हम कहें कि समविभव पृष्ठ एक खींचा गया है, दूसरा और इसी में खींच के बताइए, तो दूसरा भी हम लोग खींच सकते हैं, लेकिन दोनों पृष्ठ एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेंगे। अब प्रतिच्छेद क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि यदि कहीं पे प्रतिच्छेद कर गए तो उस बिंदु पर स्पर्श रेखाएं दो होंगी, जिससे वैद्युत क्षेत्र की दिशाएं भी दो होंगी, और जो कि कैसा होगा, असंभव होगा, क्योंकि वैद्युत क्षेत्र की तो एक ही दिशा है किसी बिंदु पर, तो वैद्युत क्षेत्र की यदि किसी बिंदु पर एक दिशा है तो दो पृष्ठ एक दूसरे को क्या नहीं कर सकते, प्रतिच्छेद नहीं कर सकते। तो क्या बताया समविभव पृष्ठ कि प्रत्येक बिंदु पर विभव कैसा होगा, समान होगा। किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर कितना होगा, जीरो होगा, और वैद्युत बल रेखाएं पृष्ठ पर कैसी आपतित होंगी, 90 अंश के कोण पर। और का, क्या बताया कि यदि दोनों पृष्ठ या कहा जाए दो से अधिक पृष्ठ लिए गए तो वो आपस में एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं कि समविभव पृष्ठ किसी भी बिंदु स्रोत के लिए या कहा जाए किसी भी वैद्युत स्रोत के लिए क्या हो सकता है। अगर हम लोगों ने कोई बिंदुवत स्रोत लिया है तब इस स्थिति में जो हमारा वैद्युत या कहा जाए समविभव पृष्ठ है वह गोलीय बनता है। गोलीय क्यों बनता है? क्योंकि इस ये केंद्र का काम करेगा और केंद्र से यह जो दूरी होगी वह त्रिज्या कहलाएगी, प्रत्येक स्थान पर समान होगी। इसलिए किसी भी बिंदुवत स्रोत के लिए समविभव पृष्ठ कैसा होता है, गोलीय होता है। यदि कोई क्या है कि यहां पर वैद्युत बल रेखाएं समांतर आ रही हैं, समांतर आती हुई बल रेखाओं के लिए समविभव पृष्ठ पूछ दिया जाए तो समांतर के लिए एक आयताकार स्लेट होगी और जो कि कैसी होगी, इन वैद्युत बल रेखाओं के लंबवत होगी। ठीक है, तो समविभव पृष्ठ आपको समझ में आया होगा। अब हम लोग आते हैं इस चैप्टर की अगली हेडिंग पर। अब हम लोग आते हैं अगली हेडिंग पर, विभव प्रवणता क्या है। देखिए देखिए विभव प्रवणता समझने से पहले यह समझते हैं कि यदि कोई बिंदु आवेश प्लस क्यू है तो इसके कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहाँ की ओर होती है, बाहर की ओर। ठीक है, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता बाहर की ओर होगी। अगर हम लोग कहें बिंदु ए पर विभव कितना है, वी है, तो बी पर जो विभव होगा वह आर दूरी और बढ़ जा रही है। हमने कहा डेल्टा एक्स दूरी बढ़ गई है, क्योंकि हम लोगों ने विभव का सूत्र पढ़ा हुआ है one upon four pi epsilon naught, और क्यू अपॉन में क्या होता है आर, और आर की जगह हम क्या मान सकते हैं, एक्स मान सकते हैं। तो यदि हमने एक्स प्लस डेल्टा एक्स कर दिया तो विभव का मान क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो यदि हम मान लें कि विभव का मान कितना घट गया, डेल्टा we घट गया, तो विभव कितना हो जाएगा, we minus delta we. तो बिंदु ए से बी पर विभव का मान क्या हो रहा है, कुछ घट रहा है, और किसके सापेक्ष घट रहा है, दूरी के सापेक्ष घट रहा है। तो विभव प्रवणता क्या होती है, देखिए विभव प्रवणता, विभव प्रवणता का मान बराबर होता है डेल्टा वी अपॉन में डेल्टा एक्स, और वह भी माइनस में। माइनस क्यों, अभी बताया ही हमने क्या कि यहां पर विभव का मान क्या हो रहा है, आगे जाने पर घट रहा है, तो इसलिए यहां पर यह चिन्ह क्या लिखा हुआ है, माइनस। अब परिभाषा क्या लिखें, देखिए परिभाषा लिखने का सबसे सिंपल तरीका है, सूत्र से ही परिभाषा बनाइए। क्या बोलोगे कि वैद्युत क्षेत्र के अनुदिश या वैद्युत क्षेत्र की दिशा में दूरी के सापेक्ष, है ना, क्योंकि हम लोग दूरी के सापेक्ष ले रहे हैं, तो क्या बोलेंगे, वैद्युत क्षेत्र के अनुदिश दूरी के सापेक्ष विभव परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं, विभव प्रवणता कहते हैं। क्या बताया, एक बार फिर से रिपीट करते हैं, दूरी के सापेक्ष विभव परिवर्तन की दर को विभव प्रवणता कहते हैं, लेकिन किसके अनुदिश, वैद्युत क्षेत्र के अनुदिश। अब बात करते हैं कि विभव प्रवणता का हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई में संबंध देखना चाहते हैं। कहने का मतलब है विभव प्रवणता व ई के मध्य संबंध पूछा जाए तो विभव प्रवणता और ई के मध्य यदि संबंध ज्ञात करना है तो हम लोग मान लेते हैं यहां पर कि कोई एक परीक्षण आवेश है क्यू नॉट और वह कैसा है, धनावेशित है। तब इस स्थिति में यहां पर प्लस क्यू है और यहां पर क्यू नॉट है तो बल लगेगा, और बल कहां की ओर लगेगा, प्रतिकर्षण वैद्युत क्षेत्र की दिशा में बाहर की ओर। तो F बराबर कितना होगा, F बराबर होगा Q into में यहां पर E हो जाएगा। अब क्योंकि किस पर बल की बात कर रहे हैं, परीक्षण आवेश पर, तो यहां पर आया क्यू नॉट इंटू में E। अब हम इस क्यू नॉट आवेश को डेल्टा एक्स विस्थापित करना चाहते हैं, तो डेल्टा एक्स विस्थापन करने में यदि किया गया कार्य W हो तो W बराबर क्या होता है, बल गुणे विस्थापन। और क्योंकि हम बल के विपरीत दिशा में आ रहे हैं, यदि बल के विपरीत दिशा में आ रहे हैं तो डेल्टा एक्स का मान कैसा लेंगे, निगेटिव लेंगे। अब हम लोगों ने अभी पढ़ा ही है कि F बराबर होता है क्यू नॉट इंटू ई, यहां रख सकते हैं, तो W बराबर आ जाएगा क्यू नॉट इंटू ई और इंटू में माइनस डेल्टा एक्स। और यदि हम इस क्यू नॉट को नीचे ले आए तो क्या होगा, W upon में क्यू नॉट बराबर में माइनस का E इंटू डेल्टा एक्स, और इसको हम लोग डाल लेते हैं समीकरण नंबर एक। अब ये आप लोगों ने W अपॉन क्यू नॉट देखा, ये आप लोगों ने पहले भी पढ़ा हुआ है, किसके लिए, वैद्युत विभव के लिए या विभवांतर के लिए। तो विभवांतर, विभवांतर जो होता है वह किसके बराबर होता है, W अपॉन क्यू नॉट के बराबर होता है। अब विभवांतर है कितना, देखो ये V पहले में है, बाद में कितना है, V minus delta V, तो कितने का अंतर है, डेल्टा V का। तो यहां पर विभवांतर क्या हो जाएगा, डेल्टा V बराबर किसके, W अपॉन क्यू नॉट के। तो यह समीकरण नंबर कितना हो गया, दो। समीकरण एक और दो में देखते हैं तो ये मान आपस में कैसे हैं, बराबर हैं। जब एक तरफ का बराबर है तो दूसरी साइड का अपने आप से बराबर हो गया। तो इसका मतलब है क्या आ जाएगा, समीकरण नंबर एक व समीकरण नंबर दो से।
और समीकरण एक व दो से यदि हम देख रहे हैं तो minus E into delta X किसके बराबर हो जाएगा, डेल्टा वी के। कहने का मतलब है ई इंटू डेल्टा एक्स रख सकते हैं डेल्टा वी के बराबर। तो यहाँ पे डेल्टा एक्स को नीचे ले जाते हैं तो ई बराबर कितना आ गया, डेल्टा वी अपॉन में डेल्टा एक्स, वह भी किसमें, माइनस में। और यही तो हम लोगों ने विभव प्रवणता का सूत्र पढ़ा था क्या, कि विभव प्रवणता होती है minus delta V upon delta X. यह किसके बराबर हो गया, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बराबर। कहने का मतलब है विभव प्रवणता और वैद्युत क्षेत्र ई के मध्य संबंध क्या होता है, ई बराबर होता है minus delta V upon delta X. अब बात करते हैं यहां पर संबंध हमको प्राप्त हो गया, तो यहां पर E और delta V upon delta X में विभव प्रवणता के हम लोग मात्रक की बात कर लेते हैं, विमा की बात कर लेते हैं और कैसी राशि है। तो देखिए विभव प्रवणता कैसी राशि है, तो ये वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बराबर ही है। इसका मतलब है यह कैसी राशि है, एक सदिश राशि है। अब बात करते हैं इसका मात्रक क्या होगा, तो देखिए मात्रक की यदि बात करते हैं तो मात्रक क्या होगा, delta V upon delta X. Delta V upon delta X में वी का मात्रक वोल्ट और एक्स का मात्रक मीटर, तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा, वोल्ट प्रति मीटर। या एक और मात्रक बना सकते हैं, किससे, ई से, क्योंकि इसका मान ई के बराबर है और ई है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है, न्यूटन प्रति कूलाम। तो क्या मात्रक आए, विभव प्रवणता के दो मात्रक आ गए, वोल्ट प्रति मीटर या न्यूटन प्रति कूलाम। अब यदि हम कहें इसका विमीय सूत्र क्या होता है, विमीय सूत्र, अच्छा विमीय सूत्र क्या होगा यदि हम लोग यहां पर ज्ञात करना चाहते हैं, तो देखिए ये लिखा है न्यूटन और ये लिखा है प्रति कूलाम। तो न्यूटन प्रति कूलाम में न्यूटन बल का मात्रक होता है, तो बल का विमीय सूत्र एम एल टी की घाते माइनस दो। कूलाम, कूलाम क्या है, ए टी होता है विमीय सूत्र। तो यहां पर यदि हम इनको ऊपर ले जाएं तो विमीय सूत्र क्या आएगा, एम एल की घाते एक, क्योंकि एल तो अकेला ही दिया गया है, टी की घाते माइनस दो लिखा है, यह ऊपर जाएगा तो एक और माइनस हो गया, तो टी की घाते माइनस तीन और ए की घाते माइनस एक। तो विमीय सूत्र क्या बन गया, एम एल टी की घाते माइनस तीन ए की घाते माइनस एक हो गया। विभव प्रवणता कैसी राशि है, सदिश राशि है। इतना आपको समझ में आया होगा। अब हम लोग यहां पर थोड़ा सा और जान लेते हैं विभव प्रवणता के बाद। अब आपसे कोई कह दे कि बताइए वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और दूरी आर या डेल्टा एक्स बोल सकते हो या इसी को डी आर बोल सकते हैं, और विभव वी को हम लोग क्या करना चाहते हैं, एक संबंध में स्थापित करना चाहते हैं, या हम कहें समाकलन के रूप में आप इसको स्थापित करके बताइए।
समाकलन के रूप में लिखने का मतलब है V को आप क्या करो, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के समाकलन के रूप में लिखिए। तो देखिए यहां पर यदि हम ध्यान दें तो डेल्टा V बराबर क्या होगा, E इंटू डेल्टा एक्स। तो यहां पर हम E बराबर V बराबर क्या लिख सकते हैं, E इंटू डी आर। लेकिन अब यहां पर दोनों के मध्य गुणन कौन सा होगा, तो राशि कैसी प्राप्त हो रही है, अदिश, तो गुणन होगा डॉट, तो E डॉट डी आर। अब यह तो प्राप्त होगा डेल्टा V या डी वी. हमको यदि संपूर्ण ज्ञात करना है तो क्या करोगे, यहां पर समाकलन लगाओगे। तो विभव का समाकलन रूप क्या होता है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का रेखीय समाकलन, यानी कि E डॉट डी आर बराबर होता है किसके, V के। तो आज हम लोग इतना पढ़ते हैं। यदि क्लास अच्छी लगी हो तो आप जरूर लाइक करिए और कमेंट जरूर करिए।